T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T.T. V आपको यहाने से पूर्व सोचना चाइए था, गुरुबर? उसुना है ना, यहों के साथ घून भीपिसता है? हमें घुन नहीं बढ़ना है पन्डित रामकृष्णौ। क्या हुआ ? आप लोगों के चहरे पर इतनी घबराट क्यों है ? घबरा रहे हैं ? अरे ना ना विर्बल हम तो मंत्रणा कर रहे हैं मंत्रणा अच्छा अच्छा वह क्या हैं ? दो प्रकार के हीरे हैं एक छोटे और एक बड़े तो मैं गुरुवर से यह कह रहा था कि जहाँ पना के पुझे पिताश्री की प्रतिमा के नर्मान है तो इन्हें उत्कृष्ट हीरे ही प्रदान करें और वैसे भी इतने पुर्णे कारे के लिए हीरों का विक्रे नहीं करना चाहिए जहाँ अपना आपको जितने भी हीरे चाहिए आपको निशुल्क विजयनगर की ओर से भेंट कर दिये जाएंगे जिससे आपके राज्य और विजयनगर के आपसी संबंध और भी मधूर और सुद्रण हो सके बहुत बहुत धन्यवाद पंडित रामा कृष्ण जी घीरे तो आप हमें दे देंगे लेकिन उसके बदले में अगर आपको ये उम्मीद है कि हम बांद का पानी खोल देंगे तो माफ कीजिए आपको नाउमीद होना पड़ेगा इसलिए हीरो की कीमत ले लेना उचित होगा बीरबल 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 हमारे पास हीरों की ख़दान है ख़दान हमारे लिए ये जल संकट कोई संकट ही नहीं है देखे आपने हमारे पडोसी राजियों को ये संदेश भिजवाया कि उनमें से कोई भी हमें जल की सहायता ना करे किन्तु हमें तो किसी से भी कोई सहायता चाहिए भी नहीं हमने तो दूर देशों से जल मंगवाया है, हीरे देकर, कई सारे विशाल जल पोच समुद्री मार्क से हमारे लिए जल लेकर बढ़ गए हैं, ताकि हम इतना जल संचित कर ले, जितना अवर्षा रितु के आने तक परियाप्त हो यह कब हुआ, कैसी हुआ हमें, हमें इस विशे में ग्याद क्यों नहीं क्योंकि आप तो यहां आने के लिए प्रस्थान कर चुके थे ना गुरुवर्षा हमें इतना आशिक रिविज नगर से प्रस्थान नहीं करना चाहिए था अच्छा, अब हमें प्रस्थान करने की अनुमती दें और चाहिए तो अपना कोई जोहरी हमारे साथ भेज़ते उन्हें जितने भी हीरों के आवश्यक्ता होगी वो ले लेंगे जी प्रस्थान अपने पैर गोबर में डाल दिये आपको ग्या देना के पानी का अभावे अब इसे किसे दोएंगी याँ मैंने अपने पैर गोबर में नहीं डाले, तो फिर गोबर स्वयम आपके पैरों से लिपड़ गया, अब तरक पितर करना, बंद कर और पानी लेकर आइस दूने के लिए अमा, पानी का अबाव है, थोड़ा कम उप्यों कीजिए ठीके, ठीके अमा, आपने तो पूरे पानी पर गोबर पेर दिया अब मेरा तात परिया है, कि आपने पूरे पानी इसे गोबर दो दिया अब घर में एक बून पानी नहीं है, आप क्या होगा अरी, तो तू क्या चाती थी? कि मैं अपने पाउं में गोबर लगाए घुमू पानी को जिस कार्यक के लिए उप्योग होना था, वो हो गया ऐसे भी आज स्नान कीसे करना था अतहर गर में पानी समाफ्थ हो गया, तो भी कोई बात नहीं चले, प्रेदाव अपपंडित रामकृष्ण जी अब क्या है? इतनी दूर से आप यहां आये हैं, जाने की इतनी जल्दी क्या है? हमें खातिरदारी करने का मौका तो दीजिए आपके आने की खुशी में आज रात ही हम जलसे का इंतजाम करते हैं जहां खान पान के साथ साथ नुरुत्य और संगीत का इंतजाम भी होगा क्या बात कर रहे हैं आप? क्या बात कर रही है? बहुत बहुत धन्यवाद बीरबल, किन्तु मेरा विजय नगर पहुचना आती आवश्यक है क्या है कि हीरों की खुदाय का कारे अभी समात नहीं हुआ है और मैं तो यहां बस जहापना को भेट दे नहीं आया था अरे ये पंडित रामा कृष्णा भीना इन्हें क्या पता कि मोबिलों की राग रागनी ऐसी होती है जिन नर्तिकियों के सामने मन्नाकनी भी कुछ नहीं पंडित रामा कृष्णा अब देखो ना कितने प्रेम कितने आदर पूर्वक यह हमें यहां रुकने का आगरह कर रहें हमें यहां रुक जाना चाहिए रामा संकट कर चलता फिटता अवतार है यह यह अवश्य ही फसवाएंगे नहीं नहीं गुरुवर यह आप कैसी बाते कर रहे हैं आपका तो विजयनगर पहुंचना हती अनिवार्य है क्योंकि आप तो विजयनगर के सर्वुष्रेश्ट पार्की है आप तो हीरों को देखते ही बता देते हैं कि हीरे मुल्यवान है या नहीं अनमोल है या नहीं बहुं मुल्य है या नहीं वो तो है है ना है ना तो विजयनगर के बड़े बड़े हीरे आपकी प्रतिक्षा कर रहे हैं इसलिए आपको मेरे साथ चलना ही होगा, चलिए. हीरे, नर्द किया. हीरे, नर्द किया. अगर किसी तरह से तथाचारिय जी यहां रुख जाएं, तो इन से सच उगलवाना मुश्किल नहीं होगा. कि सच मुझ कृष्ण नदी में हीरे हैं या नहीं? हमने विचार कर लिया है, जहां पड़ा. हमने विचार कर लिया है, कि हम आपके आगरह को नहीं ठुक रहें. अरे, पैसे कैसे नहीं जाएंगे? आपको मेरे साथ चलना होगा. हम नहीं जाएंगे. अगर यह रुखना चाहते हैं, तो रुख जाएं. हम इन्हें नहीं जाने देंगे. अब यहीं रुखेंगे? नहीं नहीं, विर्बल. इन्हें मेरे साथ जाना ही होगा. नहीं, नहीं, इन्हें रुखना होगा. इन्हें का जोना की आवश्यक है, विर्बल. अरे, इन्होंने हमारा मेहमान बना सिखार किया है. चलिए ना गुरुवर, रुकिये अम्मा अम्मा यह हुआ ऐसा प्रतीत हो रहा है कि हमारे कंधे की हड़ी चठक गई है देखिए जहाँ पना क्रिशंकू की भाती हमारा कंधा हाट अगया है नीचे नहीं हो रहा है हमारा हाथ हम क्या करे गुरुवर ऐसी हालत में तो आप यात्रा बिल्कुल भी नहीं कर सकते आपको यहीं रुकना पड़ेगा भी बिर्बल इनका विजय नगर पहुंचना आती आवश्यक है राजवैद्य है न वो इनका उपचार कर देंगे अरे सरवश्रेश्ट हकीम तो हवारिया भी है राजवैद्य का उपचार इन पर अधिक फलता है अरे पंडित रामा किष्णा हम यहीं ठेहना चातें बस जी गुरुवैर क्या है पंडित रामा कृष्णा यह कहना चाह रहे हैं यहां हमारे प्राण संकत में है अच्छा जहांपना जहांपना हमने हमने विचार कर लिया है और हमने विचार किया है कि हम पंडित रामा किष्णा के साथ विजन अगर जाना चाहेंगे जहांपना गजब हो गया जहांपना गजब हो गया क्या हुआ है जहांपना आपके ख्यालगाह में रखी आपके हीरे से जड़ी पुष्टैनी शम्शीर और मैयान नहीं है क्या क्या जिस बाती पिल्ली के भागे से दूद से भरी मटकी फूटती है उसी बाती मेरे भागे से आज प्रेम करने की घड़ी आई है जब ताता विजन अगर में है ही नहीं रिसे देखो निद्रा में मगने है अप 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 भूमी पर तेल हाँ तेल हामरपली मुझे लगा था कि तुम भूमी पर पुष्प बिच्छा कर मेरी प्रतिक्षा कर रही होगी तुमने तो तेल बिच्छा रखा है हाँ हमने तेल इसलिए बिच्छा रखा है कि तुम हमारे निकट ना आ सको ये पगली तुम्हारे पिताश्री को चने के व्रिक्ष पर चढ़ा कर विजय नगर से भेज आई इसलिए है कि तुम्हारे निकट आ सको और तुम हाँ हाँ हम नहीं चाहती कि तुम हमारे निकट आओ भासकर क्योंकि क्योंकि जल नहीं है ना तो मैं कौन सा जल का प्यासा हूँ मैं तो प्रेम का प्यासा हूँ अरे ओ प्रैम पुझारी, तुम समझ नहीं रहे हो. अरे इसमें समझने जैसा क्या है? देखो, अब तुम मुझे अपने निकट आने से नहीं रोग सकती. रुख जा, हमारे निकट मत आना. भाज़कर, जल नहीं हमें स्नान नहीं किया है. तुम मैंने कौन सा स्नान किया है? अगर तुम्हे हमारे निकटाना है, तो फिर तो फिर तुम हमारे लिए जल का प्रबन कर प्याओ चांद सितारे मांग लेती तो संभवता लेकर भी आता, जल कहां से लाओ? तुम्हें ग्यात है, संपुन्द विजे नगर में जल है ही नहीं? अरे है? है? कहां? महारानी के महल में एक जल कुंड है, उसमें उन्होंने धेर सारा जल इकटा कर रखा है जाओ और हमारे लिए जल लेकरा तुम्हें पता है, महारानी ने जल कुंड के चारो और पहरा लगा रखा होगा हमने कहा ना, हमें कुछ नहीं सुनना हम तुमसे भेट नहीं करेंगे जब तक तुम हमारे लिए जल नहीं लेकर आते अमरपाली, सुनो तो, अरे अरे, सुनो तो, आमरपाली अरे, सु गई एक और प्रेम, एक और जल करूं भी तो क्या करूं तुम कुछ तो करना पड़ेगा हमारे खांदानी शंशीर और मयां हमारे खौपगा से कहां जा सकती जहां पना, यकीनन किसी नए हीरो के लालश में उसे चुराने की गुस्ताखी की है जहां पना, लगता है उपर वाले ने मेरी दुआ कुबूल कर ली यह क्या कह रहे हैं भीरबल हमारी खांदानी शंशीर चोरी हो जाई, यह दुआ मांगी थी अपने अल्ला अताला से नहीं नहीं जहां पना, हमने तो यह दुआ मांगी थी कि कुछ ऐसा हो जाए और पंडित रामा गृष्ण जी को यहां से ना जाना पड़े अब आप यहां से नहीं जा सकते क्यूंगे यह बात तो पूरा भारत जानता है कि जहां समस्या विकट वहीं रामा प्रकट इन्हें रुकना है तो रुके हम तो बस यहां से भीजे नगर के लिए प्रस्थान करेंगे आप ऐसे कैसे जा सकते हैं रुक जाए रुक जाए पंडित रामा कृष्ण जी अगर आप गुरुवर को यहां से ले जाना चाते हैं तो आपको यह पता लगाना होगा कि जहां पना की हीरो से जड़ी शम्शीर और मयान किस ने चुराई क्यों जहां पर रामा बीरबल तेरा मित्र है या शत्रू ये तो तुझे फसा रहा है इसकी बातों में मताना बहुत बुद्धी मान है ये मुझे क्या थे बंदू पंडित रामकृष्ण जी अब अगर आपने चोर का पता लगा लिया तब तो गुरूर आपके साथ विजय नगर प्रस्थान कर सकते लेकिन अगर आप चोर का पता लगाने में असफल हुए तो तथाचार्य जी को यहीं रुकना पड़ेगा हमेशा के लिए क्या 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 हां आप यहीं रहेंगे और हमारे दर्बार के निर्टिसंगीत का लुट्फ उठाएंगे नई हम जाएंगे हम जाएंगे हमें जाने की अनुमती दीजी हम जाएंगे रुक जाए गुरुवर आप ऐसे नहीं जा सकते हैं अब तो आपका जाना पंडित रामकृष्ण पर निर्बर है पंडित रामकृष्ण जी कहिए क्या आपको यह चुनौती मन्जूर है पंदित रामा कृष्णा स्मयरुन रहे जदी हम यहां से नहीं निकल पाए हम आपको छोड़ेंगे नहीं अच्छा? क्या करेंगे आप? ऐसी परस्तिती में मुझे धमकाना आपके स्वास्ति के लिए आने का रखो सकता है गुरुवर अरे पंदित रामा कृष्णा आप तो हर बाता भूरा मान जाते हैं हम तो बस यह कह रहे थे कि हम तुनों का यहां से निकलने में ही कल्यान होगा उचित है मुझे चुनौतिस विकार है अतिशीग्र चोर का पता भी चल जाएगा और मैं गुरुवर को अपने साथ लेकर प्रस्थान भी करूँगा जहां बना आपकी तलवार आपके कक्ष से चोरी की गई इसका अर्थ ये है कि चोर वही है जो आपके कक्ष में निरंतर और बिना रोक्टों के आ जा सकता है वो कोई दास और दासी भी हो सकती है अतह आपके कक्ष में हर आने जाने वाला और आपके कक्ष के बाहर पहरा देने वाला हर दास और दासी को यहां उपस्थित करवाया जाए चोरी किसने की चोर कौन है इसका पता मैंने अपितु मेरा एक मित्र लगाएगा हम जानते तरह पंडीत रामाकिष्णा यह अफसर आप हमें ही देंगे तिल्कुल नहीं मैं आपके विश्य में बात ही नहीं कर रहा है वो मित्र कोई और है और कौन है यहां पर आपका मित्र है जहां बना मैं अपने उस मित्र को अपने साथ यहां लाने की अनुमति चाहता हूं कि समित्र को लाने जा रहे हैं यह आपने कैसी शर्त रखी है वीरबल आप अच्छे से जानते हैं कि पंडित नामा कृष्णा कितने अकलमंद है और अगर उन्होंने अपनी अकलमंदी से चोर को पकड़ लिया तो फिर वो विजय नगर के राजगुरु को लेकर यहां से चले जाएंगे और फिर हम कैसे पता लगवाएंगे कि विजय नगर की नदी में हीरों की खान है या नहीं जहाँ पना इस बात में तो कोई शक नहीं के पंडित रामा कृष्णा बहुत ही अकलमंदी लेकिन ये विजय नगर नहीं है यहां पर वो किसी को नहीं जानते ऐसे में चोर को पगड़ पाना उनके लिए भी बहुत मुश्किल होगा अब फिकर मत कीजिए लेकिन सोचने की बात तो ये है अपने कौन से मित्र की बात कर रहे थे वो वो भी यहां कहां गई ये बंडित्रा माकिस्टा आपने किस मित्र को लाने चले गाई समस्त्या कर रामा प्रकर्ट समस्त्या कर रामा प्रकर्ट मानना पड़ेगा बीरबल महाओदय को एक सेर तो दूसरा सवा सेर युक्ती तो बहुत अच्छी लगाई है बीरबल ने पंडित्रामा कृष्ण को रोकने की परन्तु हमारे मित्र पंडित्रामा कृष्ण भी कम नहीं है श्वान लेकर आ गए देखते हैं इस बार किस युक्ती से पता लगाएंगे चोर का आनंद तो अब आएगा दो मित्रों का भुधियुद देखने में झाल